नमस्कार, UPSC करंट अफेयर्स में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है मनीष श्रीवास्तव और आज हम बात करेंगे वैज्ञानिकों को मानव मस्तिष्क में मिली एक नई परत के बारे में। मानव मस्तिष्क शरीर के जटिल अंगों में से एक है। चिकित्सा विज्ञान ने पिछले कई दशकों में आश्चर्यजनक वृद्धि की है, लेकिन मानव शरीर, विशेषकर मानव मस्तिष्क, अभी भी एक रहस्य बना हुआ है। हाल ही में Denmark स्थित Copenhagen विश्वविद्यालय और अमेरिकी Rochester विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं को एक संयुक्त शोध के दौरान मानव मस्तिष्क में एक छुपी हुई परत मिली। उत्तकों की नई मिली ये परत हमारे मस्तिष्क के ग्रे और सफेद पदार्थ की रक्षा करने में मदद करती है। ये झिल्लीनुमा उत्तकों की परत मस्तिष्क के विभिन्न हिस्सों के बीच पदार्थों के आदान प्रदान में भूमिका निभाती है। शोधकर्ताओं के अनुसार ये परत मानव मस्तिष्क की विशिष्ट प्रतिरक्षा कोशिकाओं के उत्पन्न होने का स्थान भी हो सकता है। हालांकि ये परत मस्तिष्क से अपशिष्ट हटाने की प्रणाली, जिसे ग्लिम्फेटिक कहा जाता है, में सहायक होती है। शोधकर्ताओं ने इसे S Y L M the subarachnoid lymphatic like membrane नाम दिया है। शोध में पाया गया है कि एस एल वाई एम मस्तिष्क की रक्षा करने वाली दो अन्य झिल्लियों के बीच स्थित है। एस वाई एल एम हमारे मानव मस्तिष्क के द्रव स्थान को दो भागों में विभाजित करती है। आपको बता दें, हमारे शरीर के बाकी हिस्सों के विपरीत हमारा केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में लिम्फेटिक प्रतिरक्षा वाहिकाएं, लिम्फेटिक इम्यून वेसल्स नहीं होती। इसे मानव शरीर में प्रतिरक्षा विशेषाधिकार माना जाता है। प्रतिरक्षा विशेषाधिकार मानव शरीर में उन अंगों को संदर्भित करता है जहां प्रतिरक्षा प्रतिक्रियाएं अत्यधिक नियंत्रित होती हैं, जैसे कि हमारी आंखें और वृषण। लिम्फेटिक या लसिका वाहिकाएं पूरी शरीर में कैपिलरीज का नेटवर्क है जो संक्रमण और अन्य बीमारियों से लड़ने वाले द्रव को शरीर के सभी ऊतकों तक ले जाने का काम करती है। मानव मस्तिष्क को सामान्यतः तीन इकाइयों, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क में विभाजित किया जाता है।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।